जाब लापको करने के लिए एक डंबल की आवश्क्ता पड़ेगी अब डंबल को पकड़े और चीदे खड़े हो जाए डंबल को इतना उपर ठाएं कि आपके फोरांड और वाज़ सेफस का लोग अपस में इस पर्स करें इस exercise को दीरे दीरे पर्फॉम करना है और इसी तरह आपको दूसरे हाथ से भी इस exercise को करना है इस exercise के आप 3-4 sets 10-15 repetition के लगा सकते हैं exercise no.2 बारवेल alternate bicep curl exercise को करने के लिए एक बारवेल में अपकी छंता नुशार बेट लगाएं और इसे एक हाथ से पकड़ कर सीधे खड़े हो जाएं और बारवेल को इतना उपर तक उठाएं कि आपके आइसेपस का लॉंग हेड़ और फोराम्स आपस में टच हो जाए exercise को भी धीरी-धीरे करना है और इसी तरह आपको दूसरे हाथ से भी exercise को करना है इसके भी आप तीन सचार्ट सेट्स 10-15 रेपिटेशन के लगा सकते हैं exercise नमर तीन डंबल हेमर करल इस exercise को करने के लिए सबसे पहले दो डंबल लेकर खड़े हो जाएं और ऐसी पोजिशन रहे कि अथेलिया एक दूसरे के सामने रहे अब डंबल को अपने कंदों की ओर उठाने के लिए कौनी को फ्लेक्स करें और डंबल को रोकें और कुछ सेकंड होल्ड करके दीरे दीरे हाथ को नीचे की ओर लाएं अब दूसरे हाथ से भी यही प्रक्रियाद हो राएं इस एकसाइज के आप तीन चार्ट सेट्स तसे पंद्रा रिपिटेशन के कर सकते हैं एकसाइज नम्मर चार ओवरेड केवल करल इस एकसाइज को करने के लिए आप दो पुली मसीन के बीच में आ जाएं और दोन हातों से पुली मसीन के एंडल को पकड़ें और अपने कंदे की और खीचें इसे करते समय आपकी बोड़ी सीधी होनी चाहिए इस एकसाइज को दीरी दीरे करना है इस एकसाइज के आप तीन चार्ट सेट्स तसे पंद्रा रिपिटेशन के लागा सकते हैं यह एकसाइज मिडल आर्म के लिए बहुत अच्छी एकसाइज है एकसाइज नम्मर पाँच इजी वार रिवर्स करल इस एकसाइज को करने के लिए एजी वार विल की अवश्यक्त पड़ेगी इसमें अपनी छमता अनुशार बेट बरें और इसको ओवर हैंड ग्रिप का यूज करके इजी करल वाल को पकड़ें अब इजी वार को इतना उपर अठाएं कि आपके फोर आर्म्स और वाइसेप्स का लॉंग हेड आपस में टच करें और कुछ सेकंड के लिए रुकें और अपने वाइसेप्स को स्पीच करें इस एकसाइज को करने के लिए एक फुली मशीन का यूज करना है इसके एंडल में रोप अटेच हो अब रोप को किनारों से पकड़ें और थोड़ा पीट को पीछे जुखाकर खड़े हो जाएं अब रोप को ऊपर की और प्रेस करें जिससे आपके वाइसेप्स का लॉंग